बिहार में सिक्षा को लोकर लगतार सवाल उटते रहे हैं एच्चमें बिहार के राधानी पटना का मेठापूर का इलाका सिक्षा का हब बनने जा रहा है इसको लेकर लगभग तैयारियां पूरी कर ली गई है धेर मुक्स अचिप ने पतना जिला धिकारी को चिनित भुखंड को जल्दी आवंटन करने का निदेश दे दिया है बता दें कि मीठापूर इलाके में तीन नए बिस्पिदाला बनाया जाना है इसके लिए जमीन आवंटन किया जाना है इसको लेकर तैयारी सुरू कर दी गई है बता दें कि बिस्पिदाला निर्मान को लेकर मीठापूर बासस्टेंट को बेरिया में सिफ्ट कर दिया गया है इसके बाद अब मीठापूर बासस्टेंट के पास 17 एकर जमीन खाली बची हुई है बितातें कि इतने भोखंड में अलग-अलग ग्रूपों को में बाटा गया है सरकार की और से बनाए ग्रूप के अनुसार भोखंड A और B में तीनों बिस्विधाले बनाए जाने है सरकार की और से बनाय गए ग्रूप के अनुसार भोखंड A और B इनों बिस्विधालय बनाय जाने हैं इसमें पाटले पुत्र बिस्विधालय के अलावा बिहार चकित्सा सिच्छा वबिहार तक्निकी सिच्छा बिस्विधालय बनाय जाना है इसके साथे साथ भुखंड C में सभी संस्थाओं के लिए कॉमन सुविधान कुलब दोगी जिसके तहर और्डोर अस्टेडियम, इंडोर अस्टेडियम, सौपिंग कम्पलेक्स, स्वास्त केंदर, फायर अस्टेशन बनाये जाने का प्रस्ताब है पुटादें की इसको लेक पट्टी को चौड़ी की जा सके इधर भुखंड D और E में हरित पट्टी में बड़ी भुखंड D पूरी तरह से ग्रियन सड़क के तौर पर तयार किया जाएगा इसके लिए कमिटी बनाई जानी है बताया जा रहा है कि मौलाना मजहूर लहक अर्भी फार्थी अलाएके परिशद और मुख द्वार में चंद्रगुप्त प्रवंध संस्थान को जोड़ने वाली सड़क के बीच का छेतर नक्सा में E के रूप में अंकित किया गया है पतादें कि यह पूर्व से हरित छेतर के रूप में प्रस्तावित है प्रंतु प्रस्तावित मेट् अर्षानी से एक जगह से दूसरी जगह पर आ जा सके मेडिया में चल रहे है ख़़वरों की माने तो पार्टली पूतर विस्पिडाले के नमियूप कुलपती की विहार के सिच्छा मंदर से मुलाकात हो सकती है बताभा जारहा कि कुलपती की मुलाकात में जमेन को बात्च पर उसके बाद एक समय होता है जब किसी भी नए इनवर्सिटी को फंडिंग देती है ताकि वह अपना विकास कर सके अपने डिवलक्मेंट का कार्ज कर सके ऐसे में यह भी कहा जा रहा है कि नए ग्रेंडिंग के लिए भी तैयारी शुरू हो जाएगी उसके बाद जो है इउजी सी जो है नए ग्रेंडिंग देती है कि इनवर्सिटी जो है तो किस लेवल का है किस अस्तर का है किस दर्जे का है उसके अंदर में ले मिलने वाली सुविधाएं जो है किस अस्तर की है तो दोनों चीजे जैसे ही जमीन का आवंटन होता है तो पाटले पितर इधर इस जमीन के मामले को लेकर बोल्ट वे पतना के जिलाधिकारी डव्टर चंद सिखर ने बताया कि किस संस्थान के कितनी जमीन दी जाए इसको लेकर सिछा विवाग से मांगा गया है तो एक तरह से कहलें कि अब जो है मीठापूर काईरा का जो पहले कभी बसस्टेंड के नाम से हम जानते थे लंबे समय तक लोग यहां बस के सवारिया यहां से करते थे लेकिन अब जो है उसस्टेंड को बहरिया में सिख्ट कर दिया गया है और वो जो है एक international बसस्टेंड बन गया है पेरिया में अब मिठापुर की जो खाली जमीन है वहां पे जो है जो इजितेस्नल हब बनाने की बात कही जा लिए जिसके तहर तीन नई इनवर्सिटियों को साबित करने की बात कही गई है बिहार और बिहार स्टुड़ों और वियसेंग खबरों के लिए बने दहें बिहार इनवर्सिट के साथ मुझे जिये जाज़त धन्यवाद